Desktop Environment Objectives इस lesson में आप पढ़ेंगे कि icons क्या होते हैं और ये किस तरह इस्तमाल होते हैं किस तरह icons को desktop पर move कर सकते हैं आप इस lesson में ये भी सीखेंगे कि basic desktop icons कौन से हैं आप ये भी सीखेंगे कि desktop window के कौन-कौन से हिसे हैं किसी भी window को छोटा और बड़ा कैसे किया जा सकता है ये तो आप जानते ही हैं कि किसी भी icon पर click करने से वो icon select हो जाता है लेकिन अगर हमने किसी icon को उसकी जगह से हिला कर दूसरी जगह ले जाना हो तो हम क्या करें ऐसा करने के लिए mouse pointer को हम icon के उपर लेकर जाएंगे देखिए अब हमने mouse का left button दबाया है अब इसे दबाय हुए हम icon को drag करते हुए desktop के दूसरे हिस्से पर ले जा रहे हैं इस तरह हमने icon को एक जगह से दूसरी जगह move किया है अब हम कुछ desktop icons की पहचान कर लेते हैं desktop पर आप computer का icon देख सकते हैं इस icon में एक computer बना हुआ है आमतोर पर ये icon सिर्फ computer के लिए इस्तेमाल होता है इसमें हम अपने computer में मौजूद हर device का पता चला सकते हैं और उसको बहासानी इस्तेमाल भी कर सकते हैं असल में computer का icon पूरे computer को यूज करने के काम आता है recycle bin desktop पर ही हमारे सामने एक और icon है जिसके नीचे recycle bin लिखा हुआ है ये तो आप जानते ही हैं कि bin का मतलब टोकरी है और recycle का मतलब है किसी चीज को दुबारा इस्तमाल के लाइक बनाने याना अगर कोई चीज जाया हो चुकी है तो उस चीज को दुबारा इस्तमाल के लाइक बनाना इसलिए recycle bin वो जगह है जहां ऐसी files वगहरा रखी जाती है जिनको बाद में भी इस्तमाल करना पड़ जाए मगर जिनकी fill हाल जरूरत ना हो यानि ये recycle bin हमारे लिए एक रदी की टोकरी की मानिद है जब कोई file या folder delete करते हैं तो वो recycle bin में जाती है और हम उसे recover भी कर सकते हैं अगर हम अपने computer से किसी file को निकालना या मिटाना चाते हूं यानी delete करना चाते हूं और हमें ये मालूम ना हो कि उस file की हमें بعد में जरूरत होगी या नहीं तो हम उस file को delete करते हैं और computer खुद भखुद उस file को recycle bin में डाल देता है ताके अगर बाद में हमें उस फाइल की जरूरत पड़े तो हम Recycle Benz से उस फाइल को निकाल सकें आप सोच रहे होंगे कि हम बार बार फाइल का लफस इस्तमाल कर रहे हैं फाइल क्या होती है? ये हम आपको थोड़ी देर में बताते हैं हम अपने डेस्क टॉप पर किसी आइकॉन को सेलेट करते हैं और कीबोर्ड से डिलीट का बटन दबाते हैं कम्प्यूटर आप से पूचता है कि क्या वाखई आप इस फाइल को डिलीट करना चाहते हैं? फाइल को डिलीट करने के लिए हम येस पर क्लिक करते हैं आप देख सकते हैं कि Recycle Bin के आइकॉन में कुछ कागस बने हुए हैं। अब हम Recycle Bin पर डबल क्लिक करते हैं। जो विंडो हमारे सामने आई है, उसके एड्रेस बार में Recycle Bin लिखा हुआ है। हमारे सामने वो ही फाइल पड़ी हुई है, जो हमने अपने डेस्क टॉप से डिलीट की थी। इसका मतलब यह हुआ कि हमारी डिलीट की हुई फाइल हमारे कम्प्यूटर से गाइब नहीं हुई, बलके Recycle Bin में आ गई है। अब हम चाहते हैं कि इस डिलीट की हुई फाइल को अपने कम्प्यूटर से निकाल दें। इसके लिए हम मैन्यू बार में बने हुए बटन जिस पर Empty the Recycle Bin लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करते हैं। कम्प्यूटर ने हमारे सामने एक Message Box दे दिया है, जिसमें वो पूछ रहा है कि क्या हम वाकि इस फाइल को डिलीट करना चाहते हैं। येस पर क्लिक करने से, फाइल हमारे कम्प्यूटर से निकल जाएगी, और नो पर क्लिक करने से, हमारे सामने से ये Message Box हट जाएगा। इसको डिलीट किया था, तो इसके लिए हमें क्या करना चाहिए? अगर Recycle Bin में एक से ज्यादा फाइल्स मौचूद हैं और किसी खास फाइल को उसकी जगह वापस लाना चाहते हैं, तो मतलूबा फाइल पर क्लिक करके उसे Select करें। आप देखेंगे कि Menu Bar में Restore This Item की Option मौचूद है। इस पर क्लिक करने से फाइल वापस अपनी जगह पर चली जाएगी। अगर आपने Recycle Bin में मौचूद तमाम फाइल्स को Restore करना हो, तो किसी भी आइटम को Select ना करें। तो आप देखें कि Menu Bar में Restore All Items लिखा हुआ है। रिसाइकल बिन में मौचूद तमाम फाइल्स अपनी पहली वाली पुजिशन पर ले जा सकते हैं, जहां से हम इन फाइल्स को दोबारा Access कर सकते हैं। जब हम Recycle Bin को बंद करके वापस अपने Desktop पर आए हैं, तो जो फाइल हमने Delete की थी, वो हमारे सामने पड़ी है। डायरेक्ट्री ट्री फाइल्स की शकल में महफूज करते हैं, और फिर फाइल्स को फोल्डर्स में डाल कर रखते हैं। और इस फाइल का नाम Expenses रखेंगे। इसी तरह अगर एक फाइल हमारी आमद नी यानी Income के बारे में हैं, तो हम उस फाइल का नाम Income रखेंगे। ये भी हो सकता है कि जिस दराज या फाइल में हमने ये रखा है, उस दराज का नाम Finances रखते हैं। ताकि बहुत सारे दराजों में से हमको मालूम हो कि किस दराज में Expenses और Income की फाइल्स मौजूद हैं। इसी तरह अगर हमने किसी दराज या अलमारी से कोई फाइल निकाल तो पहले हम अलमारी खोलते हैं, फिर दराज खोलते हैं, फिर बहुत सारी फाइल्स में से अपने काम की फाइल निकालते हैं। या अगर हम Finance के फोल्डर में से Expenses की फाइल निकालना चाहते हों, तो पहले हम Finance की दराज खोलेंगे, फिर Expenses की फाइल निकालेंगे। इसी तर जब हम बहुत सारे folders के जिरिये किसी file तक पहुंचते हैं तो हम एक पूरा पात इस्तमाल करते हैं यानि हम एक रास्ते के जिरिये उस file तक पहुंचते हैं computer की जबान में भी इस इस्तमाल किये गए रास्ते को पात कहा जाता है अब हम देखते हैं कि किसी folder के अंदर Window Explorer को File Explorer भी कहा जाता है ये Microsoft Window के अंदर पहले से ही दीगी यूटिलिटी है जहां हम अपने कम्प्यूटर में मौझूद किसी भी फाइल या डारेक्टरी पर मुख्तलिफ काम कर सकते हैं इसके लिए हम दुबारा कम्प्यूटर के आइकॉन पर क्लिक करते हैं हमारे सामने कम्प्यूटर की विंडो ऊपन हो गई है इसमें आप देख सकते हैं कि विंडो के बाए तरफ एक पैन है जिसमें इस कम्प्यूटर की एहम डायरेक्टरीज और फोल्डर्स को दिखाया गया है इन directories या folders में से अगर किसी पर click करें तो इस window के दाएं तरफ बने हुए इस box में इस directory के items आ जाते हैं जैसा कि आप इस वक्त देख रहे हैं कि बाएं तरफ से computer select किया हुआ है तो इसके नीचे और दाएं तरफ computer के अंदर लगी हुई hard disk नजर आ रही है अब हम बाएं तरफ से New Volume D पर क्लिक करते हैं, तो हम इस Hard Disk के अंदर मौचूद तमाम फाइल्स और फोल्डर्स को दाएं तरफ देख सकते हैं। दाएं तरफ से किसी भी फोल्डर को सिलेक्ट करके हम Menu Bar पर मौचूद मुख्तलिफ Options को इस्तेमाल कर सकते हैं। मसलन, Rename, Open, Copy, Delete वगेरा। फोल्डर आइकॉन आप जरूर सोच रहे होंगे कि हम फोल्डर के आइकॉन को कैसे पहचानते हैं। आईए हम आपको बताते हैं। हम अपने Desktop पर राइट क्लिक करते हैं, हमारे सामने एक लिस्ट आ गई है। अब हम अपना Mouse Pointer New के आइटम पर ले कर जाते हैं। New पर माउस ले जाते ही हमारे सामने एक और लिस्ट आ गई है। यहां से हम कुछ चीजों के आइकॉन्स बने हुए देख सकते हैं। सबसे उपर Folder लिखा हुआ है और इसके साथ ही इसका आइकॉन भी बना हुआ है। यह आइकॉन सिर्फ Folders के लिए मखसूस है। इसी तरह हम बाकी Files या Software's के आइकॉन्स भी बने हुए देख सकते हैं। Folder के आइटम पर क्लिक करने से हमारे Desktop पर एक नया Folder आ गया है। यह आइकॉन सिर्फ Folders के लिए मखसूस है। अगर आप किसी जगह इस आइकॉन को देखें तो समझ लें कि यह Folder है। Create a Desktop Shortcut Icon अब हम देखते हैं कि हम अपने Desktop पर मर्जूद किसी File या Folder का Shortcut कैसे बनाते हैं। अगर आपने कहीं जाना हो और मंजल तक पहुँचने के दो या जाइद रास्ते हो और उन में से एक रास्ता बाकी रास्तों से चोटा हो यानि Shortcut हो तो आप मंजल तक पहुँचने के लिए यकिन Shortcut अपनाएंगे। इसी तरह कंप्यूटर में भी अगर आप किसी File को जल्द एकसेस करना चाहते हों तो आप Shortcut का इस्तमाल करते हैं। सबसे पहले हम कंप्यूटर की विंडो खोलते हैं। इसके बाद हम Local Disk C पर डबल क्लिक करते हैं। अब हम Program Files पर Right Click करते हैं। ये तो आप जानते ही हैं कि किसी भी आइकॉन पर Right Click करने से हमारे सामने एक और लिस्ट आ जाती है। अब हम इस लिस्ट में मौजूद Send To पर अपना माउस ले कर जाते हैं। आप देख सकते हैं कि आपके सामने एक और लिस्ट आ गई है। इस नई लिस्ट में मौजूद हम दूसरे आइटम पर क्लिक करते हैं जहां Desktop Create Shortcut लिखा है। अब हम इस विंडो को बंद कर देते हैं। हमारे सामने Desktop पर एक और फोल्डर बना हुआ आ गया है। जिस पर क्लिक करते हैं तो इसका नाम Programs File Shortcut लिखा हुआ है। ये दरसल Local Disk C के अंदर मौजूद Program File के Folder का Shortcut है। इसी तरह हम किसी भी File या Folder का Shortcut बना सकते हैं। चाहे वो File या Folder हमारे Desktop पर हो या हमारे Computer में किसी भी जगा पर मौजूद हो। Resize and Scale a Desktop Window हम Desktop Window की Basic Properties पहले ही देख चुके हैं। आईए अब हम Desktop Window को अपनी मर्जी के मताबिक बड़ा या छोटा करना सीखते हैं। हम दोबारा Computer की Window खोलते हैं। Computer की Window खोलने के बाद हम अपने Mouse को Window के किसी कोने पर लेकर जाते हैं। आप देख रहे हैं कि हमारे Mouse का Pointer तबदील हो गया है। और इस नए Pointer में दाएं और बाएं तरफ arrow का निशान बना है। अब हम Mouse को इसी शकल में क्लिक करते हैं, मगर Mouse का Button नहीं छोड़ते हैं। अब हम जहां जहां Mouse को लेकर जाएंगे, Window का Size भी इसी लिहाज से कम या ज्यादा होता जाएगा। ये काम आप Window के चारों किनारों पर कर सकते हैं। हर किनारे पर Mouse की शकल तबदील हो जाती है। अब हम Desktop Window में उन चीजों पर नजर डालते हैं जिनके बारे में हमने पहले नहीं पढ़ा। अब हम दुबारा कम्प्यूटर की विंडो खोलते हैं। टाइटल बार के बारे में तो आप पढ़ी चुके हैं। टाइटल बार के बिलकुल नीचे Menu बार है। Menu बार में आप File, Edit, View और इस तरह के कई बटन्स देख सकते हैं। किसी भी Menu आइटम पर माउस ले जाने से वो आइटम सिलेक्ट हो जाता है। इस पर क्लिक करने से एक Drop Down Menu हमारे सामने आ गया है। इसी तरह हम देख सकते हैं कि माउस को Edit पर लेकर जाने से Edit के नीचे एक Menu आ गया है। Menu बार के नीचे Tool बार है। इस बार में मजीद कुछ बटन्स बने हुए हैं। ये बटन नीचे वाले Box में मौझूद आइटम्स के मुतालिक होते हैं। इस डबे के मुखतलिफ आइटम्स के लिए मुखतलिफ Menus बनते हैं। जैसा के अभी आप देख रहे हैं के बाई तरफ Navigation Pen से हमने Computer को Select किया हुआ है। तो Menu बार में हमें System Properties, Organize वगेरा के बटन्स नजर आ रहे हैं। लेकिन अगर हम Navigation Pen से Documents पर क्लिक करते हैं, तो ये देखिए, Menu बार के बटन्स मुखतलिफ हो गए हैं। और अगर हम यहां से किसी फोल्डर पर क्लिक करते हैं, तो Menu बार में कुछ मजीद बटन्स एड़ हो गए हैं। ये इसलिए होता है कि जो भी आइटिम्स हम सिलेक्ट करते हैं, इस आइटिम्स से मुतालिक जो Functions Perform होते हूं, तो Menu बार में वो बटन्स जाहिर हो जाते हैं। मिसाल के तोर पर हम किसी भी फोल्डर पर क्लिक करते हैं, तो देखिये इस फोल्डर को हम Open कर सकते हैं, Share कर सकते हैं, Email कर सकते हैं या पिर इस जगह एक नया फोल्डर बना सकते हैं। इसी विंडो के सबसे नीचे आप एक और बार देख सकते हैं। इस बार में आप एक कोने में कम्प्यूटर का नाम लिखा हुआ देख सकते हैं। और साथ में एक कम्प्यूटर की तस्वीर भी बनी हुई है। इस बार को status बार कहते हैं। अब हम Navigation Pen से Documents पर क्लिक करते हैं। और Preview Pen में बनी हुई फाइल जिस पर My Text लिखा हुआ है, उस पर क्लिक करते हैं। आप देख सकते हैं कि Status Bar में एक तम कुछ लिखा हुआ आ गया है। इसका मतलब यह हुआ कि Status Bar हमें इस फाइल के बारे में कुछ मालूमात दे रहा है। Applications Window अभी तक हमने Windows के बारे में जैनरल बातें सीखी हैं। यानि हमने उन Functionalities के बारे में सीखा हैं जो हर Window में होती हैं। हम ये भी जानते हैं कि कुछ ऐसे Softways हैं जिनको हम System Software कहते हैं। मसलन Operating System और कुछ Softways ऐसे हैं जिनको Application Software कहा जाता है। Application Software के जिरिये हम ऐसे काम कर सकते हैं जो हमारी रोज मारा जिन्दगी में अपलाए होते हैं। ये Softways देखने में बिलकुल आम Windows की तरह होते हैं। मगर उन Softways में कुछ इजाफी खूबियां भी होती हैं। आईए अब कुछ Application Software के बारे में देखते हैं। सबसे पहले Microsoft Word खोलते हैं। जो कि Application Window की बहतरीन मिसाल है। इसके लिए हम Start के बटन पर क्लिक कर रहे हैं। सामने आने वाली लिस्ट में हम अपने माउस को All Programs पर क्लिक करते हैं। तो हमारे सामने एक और लिस्ट आ गई है। इस लिस्ट में से हम Microsoft Office पर क्लिक करते हैं। इस नई लिस्ट में से अब हम Microsoft Word 2010 पर क्लिक कर रहे हैं। आप देख सकते हैं कि जो विंडो आपके सामने आई है, इसके टाइटल बार में Microsoft Word लिखा हुआ है। यानि ये Microsoft Word की अप्लिकेशन है। आपने देखा होगा कि Microsoft Word भी किसी विंडो से कुछ ज्यादा मुक्तलिफ नहीं है। जैसा कि आप देख चुके हैं, इसमें भी एक टाइटल बार है, जैसे हर डेस्क्टॉप विंडो में होती है। इस एप्लिकेशन विंडो में टाइटल बार के नीचे रिबन टैब्स हैं, जिसमें फाइल, इंसर्ट, होम वगेरा लिखा हुआ है। हर रिबन टैब्स के नीचे बहुत सारे फॉर्मेटिंग मैन्यूज हैं, ये हमने किसी भी विंडो में नहीं देखा था। आप सोच रहे होंगे कि फॉर्मेटिंग मैन्यूज को हम किसलिए इस्तेमाल करते हैं। आपको हम फॉर्मेटिंग मैन्यूज अगले मॉड्यूल में इस्तेमाल करना सिखाएंगे, जब आप Microsoft Word के बारे में तफसील से पढ़ेंगे। किसी भी Desktop Window की तरहा, Application Window में भी Status Bar होती है। आपको याद होगा कि हमने Status Bar को Window के सबसे नीचे देखा था। और ये भी याद होगा कि ये किसलिए इस्तेमाल होती है। Application Window में भी Status Bar सबसे नीचे दी गई है, जैसा कि आप देख रहे हैं। Minimize and Maximize Applications Window जिस तरह हमने Window को Minimize और Maximize किया था, उसी तरह हम Application Window को भी Minimize या Maximize कर सकते हैं। आप अपनी स्क्रीन पर डैश का बटन बना हुआ देख सकते हैं। इस बटन पर क्लिक करते ही हमारे सामने मौजूद Window एक आईकॉन की शकल इख्तियार कर चुकी है। और हमें Task Bar में नजर आ रही है। जिस तरह हमने Window को Restore किया था, बिल्कुल उसी तरह हम इस Window को भी Restore करते हैं। हम अपने माउस से इस Window के आईकॉन पर क्लिक करते हैं, तो ये Window Task Bar से निकल कर दुबारा हमारे सामने आ गई है। जैसे हमने Window को बढ़ा किया था, और वो Window हमारी पूरी स्क्रीन पर आ गई थी। उसी तरह हम Applications Window को भी Maximize कर सकते हैं। हम Title Bar में बने हुए Box के बटन पर क्लिक करते हैं और देखते हैं कि ये Window भी हमारी पूरी स्क्रीन पर आ गई है। Active and Inactive Window अब हम एक बहुत ही अहम और दिल्चस्प चीज़ सीखते हैं। हम ये देखते हैं कि अगर हमारे पास एक से ज्यादा विंडोज खूली हूँ और हमने एक विंडो से दूसरी विंडो में जाना हो तो हमें क्या करना चाहिए। दूसरी विंडो खोलने के लिए हम सबसे पहले Microsoft Word की विंडो को minimize करते हैं। और फिर डेस्क टॉप पर से कम्प्यूटर के आइकॉन पर double click करते हैं। आप देख सकते हैं कि टास्क बार में दो आइकॉन बन चुके हैं। अब हम टास्क बार में मौजूद Microsoft Word की अप्लिकेशन विंडो के आइकॉन पर click करते हैं। आपने देखा आपके सामने कम्प्यूटर वाली विंडो नीचे टास्क बार में आइकॉन की शकल में नजर आ रही है। जबके Microsoft Word वाली विंडो आपके सामने स्क्रीन पर मौजूद है। जो विंडो हमारे सामने खुली हुई हो इस विंडो को हम Active Window कहते हैं। और जो विंडो बजाहिर खुली दिखाई ना दे मगर हमें टास्क बार में नजर आ रही हो उस विंडो को हम Inactive Window कहते हैं। Closing Applications Window इस लिसन की आखरी चीज़ जो आप सीखेंगे वो ये है कि Applications Window को बंद किस तरह किया जाता है। एक तरीका तो आप जानते ही हैं यानि Title Bar में बना हुआ क्रॉस का बटन दबा कर। Application Window को बंद करने का एक तरीका और भी है। इसके लिए हम File Menu पर क्लिक करते हैं। इस लिस्ट की सबसे आखरी आप्शन जिस पर Exit लिखा हुआ है उस पर क्लिक करते हैं। इस पर क्लिक करते ही ये विंडो बंद हो गई है और इस विंडो का आइकॉन भी Task Bar में नजर नहीं आ रहा। Summary इस लिस्ट में हमने पढ़ा कि आइकॉन किसे कहते हैं और आइकॉन के क्या फवाइद हैं। किस तरह हम आइकॉन को सेलेक्ट कर सकते हैं और किस तरह उनको अपने डेस्टॉप पर मूव कर सकते हैं। इस लेसन में आपने काफी आइकॉन की पहचान भी कर लिये। आपने ये भी सीख लिया कि किस तरह किसी भी आइकॉन का शॉर्टकट बनाया जाता है। इस लेसन के बाद आपको Desktop Window और Application Window के मुख्तलिफ हिसों के पहचान भी होगी है। आप ये भी जान चुके हैं कि किस तरह एक Window को छोटा या बड़ा किया जाता है। किस तरह Window के Size को अपनी मर्जी के मताबिक कम या ज्यादा किया जा सकता है। आपने Application Window को बंद करने के मुख्तलिफ तरीके भी सीख लिया है।